तो फाइनली आप लोगों के समस्त में प्रचीन इतिहास का पूरा का पूरा माडल पेपर कोश्चन पेपर लेकर आ चुका हूं जो कि इसी वर्ष 2023 के सिसिन का ये पूरा का पूरा पेपर है यदि आपकी परिच्छा लगी हुई है तो आपको ये वीडियो देखना बहुत ही पूरा प्रश्ण पेपर बहुत है तो थोड़ा आपको माडल पेपर भेजा गया चात्रों के द्वारा लेक थोड़ा यहाँ पर आपको हलका बलर मतब किलियर नहीं दिख रहा होगा लेकिन भाई चात्रों के बादार आप ही द्वारा बेजा जाता है ठीक है तो आप लोग थोड़ा मैनेज कर लिजीगा ठीक है हम फिराल कोश्चिन पढ़ देंगे ठीक है अच्छे फे भारतिय पुरतत का जनक यानि कि फादर को कहा जाता है पुरतत्तु का जड़क ठीक है याद रखेंगे अगला प्रसुन ने कि वेदों का संकलन कि जो वेद हैं उसमें विभाजित किया गया ठीक है यानि कहने का मत्तब है वेदों का संकलन किया ठीक है कि रिषि व्याद बेश जी हैं जो कि एक प्रमुक रिषी और ठीक है महा से रिषी हैं ठीक है कि रिग वैदिक आर्यू की प्रमुक आजीवका क्या थी यह सारे जो कोश्चन है यह आप सभी के एक्जाम के लिए महात्पूर्ण है तो इनको जरूर तयार करके जाएं ताकि आपको हेल्प मिले ठीक है यह प्रश्ण कहे रहा है जो रिग वैदिक के जो आरे लोग थे उनक तो पस्वों का पालन ही उनका एक अजीवका का प्रमुक साधन था पसवों पालन पस्वों का चारण ही उनकी अजीवका का प्रमुक साधन था एध्यान रखेंगे काफी ठीके तो इसका इसतार आप लोग लिखेंगे शिंपल सा कि जो हड़ब असथां है यह जोauen न Mont जिला, सहेवाल जिला में है ठीक है और पंजाब पाकिस्तान में लगता है, ठीक है, कहां पर है, अब इस प्रकार लिखेंगे, कि ध्यान से सुन लिजे ताकि आपको हेल्प मिले, ठीक है, आपकी एक्जाम पर जैसे ये प्लाशन आये गया और कहा इस देख तो आप मेशों पोटामिया का क्या आर्थ के बारे में जड़ले तो मेशों पोटामिया जो मिली करταättे मेशों का अर्थ है मद्ध यानि की भी उड़ल इस अधार नदि चेतर को मेश मेसुपुटामिया कहा जाता यह दो नदी है ठीक है तो नदी कि जो बीच छेत्र है उसे हम मेसुपुटामिया कहें इस बात को ध्यान रखेंगे काफी हलब सब्सक्राइब कोईश्चन में सब्सक्राइब कोईश्चन है तो मिस्र यूरोब महादीप में इस थी था इस बात को ध्यान रखेंगे सब्सक्राइब कोईश्चन है तो आपको ध्यान रखना है इतिहास के जो फादर हैं ठीक उनका नाम है हम लिख दे रहें आप आप लोग नोट कर लेंगे ठीक हेरो डोटर्स क्या कौन है हेरो डोटर्स बहुत ही महात्पूर्ण बहुत हाई लेबल का प्रश्ण है आप सभी क पहले अधिकारिक एतिहासिक पार्ट के लेखक थे उन्होंने रोमन राजनेता सिसरोफ एतिहाफ के पिता का खिताब अरजित किया है ठीक है तो इफले इने इतिहास का जनक कहा जाता है आगला प्रश्ण बहुत ही महात्पूर्ण प्रस्तुत है जो कि आप लोग सुनते भ वारें बहुत ही महात्पूर्ण प्रस्ण है ठीक है तो गायतरी मंत्र जो है ठीक है इस सरप्रथम रिगवेध अर्जवेध में से उध्रत से यादवbud कौश्यंल रिग वेद से उध्रत है यानि कि रिग वेद में इसका उलेक किया गया है गायत्री मंत्र का सर्वप्रथम ठीक है याद रखेंगे काफी टॉप लेबल का काफी हेलफुल और वैसे जर्णली आपको जानना भी चाहिए ठीक है चलिए नेश कोशन के रूपढ़ें नेश कोश पूछा है पूछा जाए का हम भी राभी से जुड़ा तो याद रखेंगे काफी हेलफुल कोश्चिन है आप सभी के एक्जाम के लिए तो हम्मू राभी की जो बिद्शाहिंता है इसमें दोसो पच्चासी धाराएं ठीक है इसमें उपलब्ध हैं या फिर दोसो पचासी धाराएं हैं ठीक है इस बात को ध्यान रखेंगे दोसो पचासी बहुत ही महात्पूर्ण प्रस्ण है तो हम मुराभी गायत्त्री मंत्र यह तो कभी का दार आता है लेकिन आप लोग जो वेद हैं चार इनके बारें पढ़ लेंगे तीहास का जन है कि भी महात्पूर्ण प प्रस्ण का उत्तर कितने सब्दों में देना कितने सब्धों करना है आपका पेपर होगा तो उसमें पूरी जानकारी आप पढ़ लेंगे उसके बाद हर एक प्रस्ण को समझ के उत्तर देंगे इसुबात को नोट रखिए आप सभी है नौट देंग और साहित का संशिप्त परचे दीजी वेदां यानि कि वेदों के बारे में जितने भी वेद हैं चार वेदें के बारे मापको एक्स्प्रेइन करके लिखना है चोटा चोटा परचे देना है बहुत इस टॉप रेबल का गुश्चिन रहें ठीक है हाई लेबल का है तीन प्रशन ह आपको दस नंबर मिलेंगे तो आपको अच्छे फे चारोवेत के बारे में डिस्काइब करके लिखना है काफी हेलफूल टॉप लेबल का कुश्चन है ये कुश्चन कई बार पर इच्छा में रिपीटेड भी है तो इस बार आपको अच्छे फे तयार कर लेना है ठीक है अभी कोश्चन हों का उत्तर हमने महा संग्रा वीडियो में कबर करा रखा है आपने नहीं देखा तो जरू देखेगा लेकिन ये महात्पूर्ट प्रश्चन इसको जरू तयार कर लीजीगा इसका उत्तर ठीक है सेम उसी तरह कोश्चन नीचे वाला भी है कि सिंदु सरफस सभिता के साथ वैदिक सांस्कृत के अंतर संबंध पर प्रकाश डालिए ठीक है तो ये भी काफी हल्पूर्ट कोश्चन इनमें से इनमें से कोई ना कोई कोश्चन फर्श जाएगा आपके परिच्छा में टॉप लेवल के हैं तो ध्यान रखेंगे ठीक है आप सभी ओके सब्सक्राइब में वर्डित नैतिक मोल्यों का संशिप्त परिच्छे दीजिए यानि कि रामायर जो है ठीक इसमें कुछ नैतिक चीजें हैं ठीक है जो की वर्डित है उसके मोल्यों के बारे में आपको लिखना है ठीक है है यह रामायर महा भारत फिर युड़ा कॉश्चेण एक नएक फसेगा आपकी परिच्छा हितियास में परिच्छेर के फस्ट समेस्टर में 100 परसंट शोर है तो आप तयार जरूर करके जाएगा महा काब के बारे में रामायर जो है और प्लस महा भारत इन दोनों के बारे म परिच्छेर के नदी घाटियों के युगदान की बीच्छन की जिए यानि जो नदी घाटिया रही है उनका क्या क्या योगदान ना है उसके बारे आपको एक्स्प्लेशन करना है इन सभी को मैंने महासंगरां वीडियो में कबर भी करा रहा है और देख लीजिए आप सभ बिता के बारे में पढ़ लिए जिगूरत पर एक संचिप्त टिपड़ी लिए जिगूरत यह अतले उत्रे में ज्यादा आता है लेकिन यहां पर लग उत्रे में पूछा गया शुमेरियन यह भी कोईश्चन आता है कई बार पेच्छ हम रीपीटेड है तो अच्छे जरू कर बोला था कि नील नदी को मिफ्र नदी का वर्दान क्यों कहा जाता इसके बारे में आको दीटेल में तयार कर लेना क्योंकि एक भी हिस्ट्री का पिछले लगातार जितने भी कोई पर नहीं तो आपके यहां पर प्लस पॉइंट हैं 10 ट्यार कर लेंगे 10 नंबर पक्के अगला कोईश्चन है कनफ्यूसियस के बारे में आप क्या जानते हैं ये भी कई बार पैच्छा में रिपीटड कोईश्चन है ये भी आज आता है तो इसको भी आप तयार कर सकते हैं लेकिन इसमें से जिन तीन प्रस्णों के बारे मापको अच्छे जानकारी उन्हीं तीन प्रस्णों का उत्तर देना है बाकी और नहीं देना इस बात को ध्यान लखेंगे क्योंकि उपर बताया भी गया है कि तीन ही प्रस्णों का उत्तर देना है ठीक है ओभी 200 सब्दों के करीब करीब आपको लिख रहा है दो पेज के करीब ठीक है दो डाई पेज हो जाए ओके आप बढ़ेंगे हम देर घुत्रे कोईश्चन के ओर जिनको आप लोग बोलते हैं लॉंग टाइम या फिर ब्रस्तत्र उत्रे ठीक है तो इसमें भी पूरी जानकाई दी गई कितने सब्दों में कितने प्रस्ण का उत् दो कुष्टन भी लगुत्रे में पूचे गेते और एक बिस्तित उत्रे में पूचा गया तो आप लोग समझ सकते कितना महत्पूर्णी प्रस्ने तो इसको जरूर फोकस करिए इस पर जरूर आप लोग अपना तयार कर लिजेगा इन सभी प्रस्ट्रों का उत्तर को सिंप ठीक है इन दिनों में से question पक्का फशएगा सिंदूसरोस्तेяс कि外 Warsaw आएगा कुश्य वाग्या सभिता संब्हता के समाजिक और धार्मिक जीवन पर प्रकास डाली यानि कि जो समर्द कूछ धार्मिक में इस्टम भी थे और समाजिक भी सिस्टम थे जीवन उस पे आप लोगों को फोकर्स करना उपे आपको टिप पड़ी लिखनी है काफी helpful कॉफी टॉप लेबल का कुईस्चन आपके एक्जाम के लिए जरूर तैयार करके जाए और एक्जाम में आने की पूरी इस्पेक्टेशन से हैं तो 100% ठीक है सुमेरियों से सब्विताफ यूनिक चीज है वह आपको पढ़ना है ठीक है यह बहुत को सब्सक्राइब कर लेंगे तो जो जो मैंने आज किस वीडियो में आपको जरूर फोकस करना है बाकि अगर आपके पास समय है तो पूरा का पूरा माडल पेपर साल्ब कर लिजिए नहीं देगे सारे प्रस्टों नंबर का पेपर होता तो आपको इस वीडियो से सिर्फ वीडियो से करीब 30 नंबर के करीब आपको help मिल जाएगे 30 से 35 नंबर की ठीक है सिर्फ इस वीडियो से पचीफ है 30 तो पक्का ही पक्का है ठीक है और बाकी इस माडल पेपर को हम टेलेग्राम अटसर पर करा देंगे अब हमारी मा संग्राम भी वीडियो जाकर देख सकते हैं उसमें question and answer दोनों included है ठीक है जेहन्द